नमस्कार दोस्तों मैं नीतियंकुर्चोधरी एक बार फिर अपने जनल में आपका स्वागत करती हूँ रुद्र नौलिजब दोस्तों आज पिर मैं आपके लिए एक बहुत बड़ी है वेकेंसी लेके आई हूँ यूपी से आपकी वेकेंसी निकल के आ रही है उत्तर परदे स्वाइब करना है और कैसे आपका सेलेक्शन होगा सारी जीज़ पर मैं डिसकेसन करूंगी और आपको कहीं भी नहीं जाना है ठीक है वीडियो पूरी देखना है और यहां पर किसी कोई क्वेरी बनती है वीडियो देखने के बाद आप मुझे भी कमेंट कर सकते हो और इनक नापुर मेटरो हेल्प नाइन नमबर है ठीक है और मैं अब सीधे चलती हूं बुद्धे की बात पर रिसोर्स केरियर केरियर वाले उप्शन पर जाएंगे रिक्रूट्मेंट तोचार चोबिस इस पर हम किलिक करेंगे ठीक है इस पर मैंने किलिक कर दिया आपके सामने एक 2024 ठीक है और सारा प्रोसीजर बताऊंगी मैं अभी आपके सामने थोड़ा नीचे स्क्रोल बार करती हूं यह आपके सामने तीन चीज़े दे रखी है फिर्स्ट है आपकी एडवर्टाइजमेंट सेकिंड है आपका हाव तो अप्लाई और थार्ड आपका फी डिपोजिट ठीक है तीनों चीज़े अभी के अभी बताऊंगे और फॉर्म फिल करना बताऊंगे फीस जादा नहीं है घबराना नहीं है ठीक है नाम मातर की फीस है अभी देखते हैं अगर मैं एडवर्टाइज वाले उप्शन पर क्लिक कर दूँ आपके सामने सारा प्रोसीजर ओपन तेरा मार्श दोजार चोबिस को ठीक है और आपका जो रिजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहे हैं वह और ते वह थे भाई आपके 20 मार्च से ठीक है अर एप्लिकेशन की भाई लास डेट बात कर लूँ बाई ओनलाइन एप्लिकेशन फॉर्म फिल की भाई यह है आपकी उन् आपका एड्मिट कार्ट 30 अप्रेल को से डाउनलोड होने स्टार्ट हो जाएंगी यह मैंने आपको सारी चीज़ें बता दिया अब तक कि अब इससे आगे चल दूँ ठीक है थोड़ा नीचे स्क्रोल बार करती हूं पोस्ट कोड यह है आपका नेम ओफ दा पोस्ट अगर पहली पोस्ट है आपकी अशिस्टेंट मेनेजर ठीक है अलगर के कि पोस्ट इस सिस्टेंट मेनेजर की मैं इसकी पे स्केल की बात कर द recruit यािया आपकी पेसकेल 50,000 से लेकर 16,000 तक आपकी शेल कीकि अकर नंबर वेकेनसी की बात कर लो caterat us में 11, UR की 2 है, EWS की 1 है, OBC की 2 है, SC की 6 है, SC की 5 है, ST की 1 है, और Women की 2 है, अगर qualification की मैं बात कर लो, आपने BE कर रखा हो, BTEC कर रखा हो, इसमें Electrical में, ठीक है, Electronics Engineering में, तो आप इसमें Apply कर सकते हो, ठीक है, और आपके कम से कम Minimum 60% आपके होने चाहिए, Age Limit की 21 to 28 years इन्होंने मांगा है, ठीक है, और अगर मैं थोड़ा नीचे और स्क्रोल बार कर दूँ, Second Number पे Assistant Manager, ठीक है, इसकी भी salary यही है, 50,000 से लेकर 1,60,000 के बीच, Vacancy है, टोटल 6 है, और आपने BE कर रखो, BTEC कर रखो, Electronics, Electrics, ठीक है, Communication और Equivalent in this field, ठीक है, आप इसमें apply कर सकते हो, और इसकी भी age limit 21 से लेकर 28 साल तक है, ठोड़ा और नीचे में स्क्रोल बार कर दूँ, तीसे नंबर पे है, आपके Assistant Manager जो क्यों, प्रेशन है, प्रेशन के लिए इसकी भी salary यहीं है, पचास अजार से लेके एक लाख साथ अजार तक, और पोस्ट हैं भाई, आपकी तीन वेकेंसी हैं, और आपने B, BTEC कर रखो, communication में ठीक है, और वाई, इलेक्ट्रोनिक्स में तो आप इसमें apply कर सकते हो, 60% आपके minimum होने चाहिए, इस लिमिट वो ही है, नीचे आपके assistant manager IT की भी salary सेम है, वेकेंसी हैं तीन और आपने master degree computer application में कर रखो, या फिर computer science से कर रखो, ठीक है, master of technology में कर रखो, आपके पास specialization computer application हो, या फिर B, BTEC कर रखो, आपने computer science से तो आप इसमें apply कर सकते हो, ठीक है, और age limit वोई किसेट 28 के बीच, next by assistant manager की देख लेना भाई, ठीक है, next by assistant manager architect salary सेम है, वेकेंसी एक है, और assistant manager human resources, human resources HR के लिए भी दो वेकेंसी है, आपने MBA कर रखो भाई HR से या फिर PGDM कर रखो HR से तो भी आप इसमें apply कर सकते हैं, next assistant manager public relation की भी एक वेकेंसी है, आपने mass communication में master कर रखा हो, तो आप इसमें apply कर सकते हैं, आपका assistant company secretary के लिए भाई आपकी एक वेकेंसी है, और आप member of the institute of the company secretary of the India with minimum 50% आपके mark से होने चाहिए, और age limit वो ही है आपकी, age relaxation की भी बात करूँगी, वीडियो पसंदार ही है, तो भी वीडियो को like कर दो, channel को subscribe कर दो, आपके लिए job लेकर आई हूँ भाई ठीक है, वीडियो कोई भी skip नहीं करनी है, नहीं तो आपका ही loss होना है, ठीक है, और एक वीडियो में मैं आपको एक एक चीज समझा के चलती हूँ भाई, ठीक है, वीडियो मैं कहीं से भी skip नहीं होने देती, एक एक चीज समझाती हू आपकी फिर भी बाई किसी की कोई बसती है तो आप मुझे कमेंट बोक्स में कमेंट कर सकते हैं नेक्स्ट वह तो एक्जिक्यूटिव की थी यह नोन एक्जिक्यूटिव पोस्ट के लिए ठीक है और जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रीकल की इसकी सैलरी हो जाएगी बैद 33,000 से लेकर 66,300 के बीच और वेकैंसी है भाई इसमें 88 ठीक है और एज लिमिट हो ही है आपकी नेक्स्ट है भाई आपकी जूनियर इंजीनियर संटी और आप देख लीजिए का सेम इसी के लिए आ रही है स्टेशन स्टेशन कंट्रोलर ठीक है ओफिस एससेंट एचार के लिए पैसेलरी है पच्छी सजार से क्यावान अजार पैकंसी है चार और एज लिमिट है भाई आपकी किसेट टाइज और आपने तीन यह चार साल का पोस्ट ग्रेडियोशन डिप्लोमा करका हो ठीक है किसी भी मानने तप राप्तियों नियुश्टे से और आपके 60% होने यह तो थी आपकी पोस्ट क्वालिफिकेशन मैंने आपको सारी बता दी 60% आपके होने चाहिए जो प्रोफाइल इंडिकेटिव यह जो प्रोफाइल ओप असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस इन्वोल्स फाइनेंस मेनेजमेंट यार्पी पे अलाउंस एक्सक्तरा आपको सा हारे ठीक है यह सारी चीज़ का पनीफिट मिलेगा और मैं नीचे सल्गेंशन प्रोफीज़र आपको सेल्सीज़ समें प्रोफाइल प्रोफीज़र प्रोफ वार होगी आपका इसे साथट साथ मैडी कल एक्जाम lining च sociedढ और कुछ पोस्ट के लिए भरुछ बआ बईंगर की सेकेंड स्टेज है ठीक है और मैंने आपको बता दिया भाई मैं में आपका एक्जाम होना है अब थोड़ा से में रिटिन टेस्ट के लिए बात कर लूँ भाई आपका CBT होगा ठीक है और आपके 140 कोशन आएंगे और भाई इसमें देयर विल बी नेगेटिव मार्किंग फॉ और 140 नमबर का आपके 140 आपके कोशन सोंगे ठीक है एक्जामिनेशन सेंटर की मैं बात कर लूँ भाई आपके एक्जामिनेशन सेंटर आगरा ब्रेली अलीगर गाजयबाद गोरकपुर जहासी कानपुर लकनाव मतूरा मेरट मुरादबाद मुझफरनगर नौइडा प्रि के बाद आपको चेंज करने का मौका नहीं मिलेगा और आप अपने का और आप अपने डाउनलोड 30 अपरेल से डाउनलोड कर सकते हो और आपका 11 माई 12 माई और 14 माई को आपका एक्जाम होना है ठीक है और बही ट्रेनिंग में अगर मैं आपकी सैलरी की बात कर लूँ ट्रे है कि भाई ठीक है नहीं यह आपका बॉंड सोरी सोरी फोर दाइट यह आपका बॉंड हो जाएगा और यह सारी भाई पे यह सारी चीजे दे रखके इन्होंने आप देख लेना प्रोबेशन पीरिएड आपका दो साल का होगा पर्मानेंट पोस्ट है ठीक है और एज रिलक इसी कैंडिडेट वेल बैनेफिट एज रिलक्षेशन ही विल बी कंसेडर अगेंस रिजर्व पोस्ट ओनली ओनली कैंडिडेट ओपी डोमिसाइल आर एंटर सच एज रिलक्षेशन जो यूपी के बंदे है उनको पांच साल का रिलक्षेशन मिल रहा है ठीक है अदर अदर सिट वालों को को गांडिड़ा कि डिल रहा है ठीक है और नीचे यूपी तेंग रहा हो yapka j ठीक है और अगर मैं payment की बात कर लूँ भई payment है आपका एक यू आरे डूस ओबीस केंडिया रिक्वाइर टू पे नों रिफॉंडेवल फीस है आपकी ग्यारा सो असी आपकी फीस है और ये थारा परसेंट इसपर घ्स्ट हो जाएगी ठीक है और यह आपकी 1180% हो जाएगी और CST के लिए 826 है और 18% GST में इंक्लूड है ठीक है और फिर भी अगर किसी की कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बोक्स में कमेंट कर सकते हैं और इनके दिये यह लखना और कानपुर वाले हैल्पनाइन नंबर पर भी आप इस पर कोल करके पूछ सकते हैं ठीक है और आप अपना फॉर्म भाई 19 अप्रेल से पहले आप अपना फॉर्म फिल कर देना ठीक है और जैसा कि मैंने बताया 30 अप्रेल से आपका डाउनलोड हो जाएंगे और आपका एक्जाम 11 माई 12 माई और ठीक है और यूपी के अंदर फिर भी वाई क्वैरी बसते तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू सो मच